नमस्कार, सामान्य विज्ञान के प्रश्न श्रृंखला में एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। तो यहाँ पे जो भी प्रश्न शामिल किए गए हैं ये आपके आने वाले किसी भी एग्जाम्स के लिए अति महत्वपूर्ण है। तो मित्रों, वीडियो में आगे चलने से पहले जिन लोगों ने भी अभी तक चैनल सब्सक्राइब न किया हो तो आप लोग चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे। साथ ही पीछे की वीडियो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। आइए देखते हैं, पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा रंग सोडियम क्रोमेट द्वारा आपूर्त होता है? तो लाल रंग का निर्माण जो है सोडियम क्रोमेट से किया जाता है। पिछले वीडियो में मैंने बनाया था आपको लाल स्याही इओसिन या फिर टेट्राब्रोमोफ्लोरेसिन नामक पदार्थ से बनाया जाता है। तो सोडियम क्रोमेट का भी आप नाम याद रखेंगे। लाल रंग प्राप्त करने में सोडियम क्रोमेट का प्रयोग किया जाता है। अगला देख लीजिए, आपको सुमेलित करना है और राइट आंसर बताना है विकल्पों से। तो यहाँ पर आपका एसीटोन नाखून पॉलिश अपसारक के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। कार्बन टेट्राक्लोराइड का अग्निशामक के लिए प्रयोग किया जाता है। हाइड्रोजन पेरोक्साइड का घावों की मरहम पट्टी के लिए और द्रव अमोनिया का प्रयोग प्रशीतक के रूप में किया जाता है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा सी। एक एक प्रश्न बिल्कुल कंसंट्रेट होकर के देखते चलिए, आप नोट डाउन भी करते चलिए इनको तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, या वीडियो को आप एक दो बार से और देख लीजिएगा। निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो माचिस के लिए या ज्वलन माचिस की ज्वलनशीलता के लिए फास्फोरस का ऑक्साइड प्रयोग करते हैं, न कि पोटेशियम क्लोरेट। ठीक है, तो ये फास्फोरस से संबंधित है। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ए। बाकी मैग्नीज डाइऑक्साइड शुष्क सेल में प्रयोग करते हैं, हाइड्रोक्लोरिक एसिड संचायक सेल में प्रयोग करते हैं, यूरेनियम का प्रयोग परमाणु बम में करते हैं। माचिस बनाने में निम्न वस्तुओं या एलिमेंट्स में से किसका प्रयोग किया जाता है? तो बिल्कुल आपका फास्फोरस का। बी हो गया आपका राइट आंसर। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसका उपयोग दिया सलाई के निर्माण में किया जाता है? तो आप लोग भी आंसर करते चलेंगे। तो फास्फोरस में लाल फास्फोरस का प्रयोग दिया सलाई उद्योग में किया जाता है। इसके अलावा phosphorus trisulphide P two S three इसका भी प्रयोग किया जाता है दिया सलाई उद्योग में, तो इसको भी आप जानते रहिए। अगला देख लीजिए, निम्नलिखित तत्वों में से कौन जब वायु तथा अंधेरे में रखा जाता है तो स्वतः दीप्त हो उठता है? तो श्वेत फास्फोरस, सफेद फास्फोरस ये क्या होता है, अपने आप जलने लगता है और पीला हरा रंग, पीला और हरा रंग का प्रकाश उत्सर्जित करता है। तो इसको बिल्कुल आप जानते रहिए। तो स्वतः दीप्ति के रूप में इसको जाना जाता है। वायु से बचाने के लिए सफ़ेद फास्फोरस को जल में रखा जाता है, जल में, ठीक है, इसको पानी में रखा जाता है क्योंकि ये वायु में जाते ही पीले और हरे रंग की लौ के साथ जलने लगता है। तो बिल्कुल आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा बी। अगला देख लीजिए, carbon nano tubes tubes C N T किससे बनाई जाती है? तो कार्बन नैनो ट्यूब आपका जो है किसने बनाई और किससे बनाई जाती है, दोनों आपका इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो यहाँ पर देख लीजिए किसने बनाई प्रश्न है, किससे बनाई नहीं है। तो आई जी मान ये नाम है साइंटिस्ट का, एक जापानी भौतिकविद हैं जिन्होंने कार्बन नैनोट्यूब या सीएनटी का आविष्कार किया था। बिल्कुल आप इसको जानते रहिए। भारत में निम्न ताप ऊष्मीय विलवणीकरण सिद्धांत पर आधारित प्रतिदिन एक लाख लीटर अलवण जल उत्पादन के लिए प्रथम विलवणीकरण संयंत्र कहाँ प्रारंभ किया गया? तो विश्व का प्रथम निम्न ताप ऊष्मीय विलवणीकरण यंत्र संयंत्र भारत के लक्षद्वीप के कवरत्ती नगर में स्थापित किया गया। इसकी जो लागत है पाँच करोड़ है, ये भी आप जानते रहिए, जो कि प्रतिदिन एक लाख लीटर अलवण जल का उत्पादन करेगा। ठीक है, यानी समुद्री जल को पीने योग्य बनाने के लिए भारत में जल विलवणीकरण संयंत्र स्थापित है तो लक्षद्वीप के कावरत्ती में। कावरत्ती आपके लक्षद्वीप की राजधानी भी है। अगला है, कौन सा रसायन क्षारीय भूमि सुधारक के रूप में कार्य करता है? कैल्शियम सल्फेट का प्रयोग करते हैं। क्षारीय मृदाओं में विनिमय योग्य सोडियम की मात्रा अधिक हो जाती है, जिससे पौधों की वृद्धि में बाधा पहुँचती है। तो क्या करते हैं, भूमि की अधिक क्षारीयता के कारण जो घुला हुआ जैविक पदार्थ होता है मृदा के कणों की सतह पर जमने लगता है और उसका रंग काला पड़ जाता है। तो इस प्रकार की भूमियों के सुधार करने के लिए कैल्शियम सल्फेट या इसी को हम जिप्सम भी बोल सकते हैं, C A S O four. Gypsum का फार्मूला तो ये होता है हाफ एच टू ओ। बाकी आप कैल्शियम सल्फेट को आप C A S O four dot two H two भी लिख सकते हैं, तो इसका प्रयोग किया जाता है। अगला देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन सा मृदा से संबंधित है? तो ईडेफिक, जो पहला वाला आपका ऑप्शन है, ईडेफिक मृदा की भौतिक एवं रासायनिक विशेषताओं से संबंधित है, ये आपका हो गया राइट आंसर। अगला है, द्रवित ऑक्सीजन या द्रवित हाइड्रोजन को औद्योगिक स्तर पर प्राप्त करने में प्रयुक्त प्रौद्योगिकी कहलाती है। तो क्रायोजेनिक्स, बिल्कुल आप एक एक तथ्य को ध्यान से देखते चलिए। क्रायोजेनिक्स वह प्रौद्योगिकी है जिसमें द्रवित ऑक्सीजन या फिर द्रवित हाइड्रोजन को औद्योगिक स्तर पर प्राप्त किया जाता है। इसका, इसके माध्यम से जो ईंधन बनाया जाता है इसका ऊष्मीय मान काफ़ी उच्च होता है। रॉकेट में इस ईंधन का प्रयोग किया जाता है।
अगला प्रश्न है आपका, धूम्र पर्दे युद्ध में छिपने एवं शत्रु को छलने के लिए प्रयोग में लाए जाते हैं। धूम्र पर्दे प्रायः किसके वायु में परिक्षिप्त सूक्ष्म कणों के बने होते हैं? यानी वायु में जाते ही ये परिक्षिप्त हो जाते हैं, इनके जो सूक्ष्म कण होते हैं, तो जिससे जो है बिल्कुल कुछ दिखाई नहीं पड़ता है कुछ देर के लिए। तो किसका प्रयोग किया जाता है इसका, इसके लिए? तो टाइटेनियम ऑक्साइड यहाँ पर आपको, आपका होगा सी राइट आंसर। अगला देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन सही नहीं है? तो विकास का सिद्धांत प्रतिपादित किया था चार्ल्स डार्विन ने, बिल्कुल आपका राइट है। किसी परमाणु के नाभिक का टूटना संलयन नहीं बल्कि विखंडन कहलाता है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा प्रश्न के हिसाब से सी। बाकी देख लीजिए, ड्राई आइस या फिर शुष्क बर्फ ठोस कार्बन डाइऑक्साइड होता है, शुद्ध रूप से बिल्कुल सही है। और टेलीफोन की खोज जो है ग्राहम बेल ने किया था। अगला प्रश्न देख लीजिए, और आज की श्रृंखला का अंतिम प्रश्न है, शुष्क सेल बैटरी में निम्नलिखित में से किनका विद्युत अपघट्यों के रूप में प्रयोग होता है? तो बिल्कुल आप बता सकते हैं इसका राइट आंसर, इसका राइट आंसर हो जाएगा अमोनियम क्लोराइड और जिंक क्लोराइड का, ये आपका राइट आंसर है। तो शुष्क सेल में अमोनियम क्लोराइड और जिंक क्लोराइड का विद्युत अपघट्यों या फिर इलेक्ट्रोलाइट्स के रूप में प्रयोग करते हैं। किसी भी शुष्क सेल में तीन चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है किसी भी सेल के लिए, इलेक्ट्रोलाइट्स, पॉजिटिव इलेक्ट्रोड्स और नेगेटिव इलेक्ट्रोड्स। तो मित्रों वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा जिन लोगों ने भी नहीं किया है। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। अगले वीडियो में आप सभी से फिर से मिलेंगे।